वेलकम टो अल्मोस्ट एक्स तो गाईस आज की सुड़ियों हम बात करेंगे रियल्मी 8S 5G डिवाइस जो है अगर आपके पास भी यह डिवाइस है तो आपके डिवाइस में Android 12 और रियल्मी UI 3.0 का जो Early Access बीटा अपडेट को कब तक रोलाउट किया जाएगा आपके डिवाइस में आपको आपके डिवाइस में किस प्रकार से उस बीटा फॉर्म को अपलाई करना है याँ आपर क्यों जास को आपर इस अपडेट को अपने डिवाइस में इंस्टोल करना चाहिए और क्यों जास को आपर इस अपडेट को मिस करना चाहिए इस update से लेटेट सारी कुछ details इस वीडियो के साथ provide करूँगा तो वीडियो को start से end तक जरूर देखेगा तक ही दिगर information आपको पूर तरह समझ में आ जाए तो चलिए वीडियो को start करते हैं आपर बात करते हैं Realme 8S 5G device के Android 12 और Realme UI 3.0 Early Access Update के बारे में तो आपर मैं आपको बतना चाहूँगा इस device का name officially confirm कर दी गया है बड़ उससे पहले मैं आपको बतना चाहूँगा अगर आपके device में ये बीटा form लाइव होगा तो अगर आपके device में कुछ important काम करते हैं तो आप इस update को miss कर दीजेगा अगर आप अपने device में इस बीटा अपडेट को install करते हैं तो आपके device में कई सारे problem देखने को मिलेंगे जैसे battery drain issues, lagging issues, hanging issues, network issues और यह आपर और भी कई सारे problem देखने को मिल सकते हैं तो ये आपके ओपर depend करता है हाँ on users के बारे में बात करें अगर आप अपने device में कुछ भी important काम नहीं करते हैं और अपने device में आपको realme UI 3.0 का जो early access beta form लाई होगा उसे आपको apply करके beta update अपने device में install करना है तो आपर मैं आपको बता जाता हूँ किस प्रकार से आपको process करना होगी तो आपको आपके device की setting में चले जाना है setting में जाने को आप software update क्लिक करोगे तो हाँ पर आपको right top corner पर setting का icon दिखेगा उस पर आपको click कर देना है trial vision में आपको early access beta form देखने को मिलेगा प्यार बात करें कि आपके device में ये beta form कब तक live किया जाएगा realme की और से प्रेल माई एंड जू ये 3 मंते देखने को मिलते हैं तो आपके device में आपर realme UI 3.0 का early access beta form को लाइग किया जाएगा realme की और से तो आपर अभी कोई भी officially date confirm नहीं हुई है यहाँ पर आपको आपके device का name देखने को मिल जाता है आपर इन 3 मंते में officially confirm date प्रोवाइट कर दी जाएगी कि आपके realme 8s जो 5D device है इस device में आपको android 12 और realme UI 3.0 का early access beta update को कब तक यहाँ पर प्रोवाइट किया जाएगा आपके device में तो आपको आपके device को तब तक के लिए प्रोवाइट करके रखना होगा और इस वीडियो में इतना है अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना अधिक जान करे क्लिए हमाई telegram ग्रूप में आपको जोइन हो जाना है मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए बाबाय टेक किया